आज के इस युग के अंदर लक्ष्मी बिना हर व्यक्ति अधूरा है। क्या आपके जीवन में भी ऋण की स्थितियां बढ़ गई है, व्यापार चल नहीं रहा है, आर्थिक स्थिति हमेशा फ्लक्चुएशन से भरी रहती है? माँ लक्ष्मी आती तो है पर कब जाती है आपको पता भी नहीं चलता। तो जुड़िए हमारे साथ इस अद्भुत महालक्ष्मी अनुष्ठान से। अधिक जानकारी के लिए आप स्क्रीन पे दिए गए नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। आप सभी को ऋषि पंचमी की हार्दिक शुभकामनाएं। ऋषि पंचमी का पर्व उन सप्त ऋषियों को समर्पित है जिन्होंने ब्रह्मांड में ज्ञान का प्रचार किया, कई महान कार्य किए, कई महान शास्त्र और ग्रंथों की रचनाएं की। और इन ऋषियों की ही गोत्र, जो गोत्र, जैसे मेरा गोत्र कश्यप गोत्र है, तो कश्यप गोत्र यानी कश्यप ऋषि की हम संतानें हैं, इसीलिए हमारा गोत्र है कश्यप गोत्र। ऐसे ही इन ऋषियों के संतानें पूरे संसार में व्याप्त हैं। तो आज इन ऋषियों को समर्पित करते हुए अपना दिन निकालना चाहिए। जैसे वन में ऋषि रहकर घास फूस खाकर अपना सादा जीवन जीकर अपने उच्च विचारों को व्यक्त करते थे, उसी प्रकार से आज के दिन उन ऋषियों के मार्ग पर हमें चलना चाहिए। साथ ही आज के दिन पितरेश्वरों को तर्पण का विधान है। ऋषियों को अपने इन सप्त ऋषियों को और अपने गोत्र के वंशजों को तर्पण करके उनका आशीर्वाद लिया जाता है। तो आप सभी को ऋषि पंचमी की एक बार फिर से हार्दिक शुभकामनाएं। धन से मिली खुशी कुछ समय के लिए ही साथ रहती है, अपितु अपनों से मिली खुशी जीवन भर साथ रहती है। इसीलिए धन को नहीं अपनों को अधिक महत्व दें, क्योंकि ये आपके साथ भी आपको याद करेंगे और आपके बाद भी आपको याद करेंगे। नमस्कार, मैं Nidhi Shrimali आपके अपने इस YouTube channel में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने लेकर आई हूँ 8 सितंबर रविवार का दैनिक राशिफल। और सबसे पहले आते हैं आज के पंचांग पर। भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि आज है, जो कि शाम सात बज के अट्ठावन मिनट तक रहेगी। उसके बाद षष्ठी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। स्वाति नक्षत्र भी आज के दिन आ रहा है, जो कि दोपहर तीन बजकर इकतीस मिनट तक रहेगा। उसके बाद विशाखा नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। चंद्रमा आज तुला राशि में गोचर भ्रमण करेंगे। वैधृति योग आज के दिन बन रहा है। शुभ समय जिसे हम गुलिक काल के नाम से जानते हैं, उसका टाइम पीरियड दोपहर तीन बजे से लेकर चार बजकर तीस मिनट तक रहेगा। वहीं राहु काल का समय दोपहर चार बज के तीस मिनट से साय छह बजे तक रहेगा। दिशाशूल आज पश्चिम दिशा में रहेगा। यदि इस दिशा में यात्रा करना आवश्यक हो तो घी खाकर आप इस दिशा में यात्रा कर सकते हैं। बढ़ते हैं आगे और आ जाते हैं आज के दैनिक राशिफल पर। आज मैं आपको गणेश उत्सव चूंकि शुरू हो चुका है कल से, तो गणेश उत्सव के दौरान किए जाने वाले कुछ राशिगत उपायों के बारे में बताऊंगी, तो मेरे साथ वीडियो के अंत तक आपको बने रहना है। शुरुआत करते हैं प्रथम राशि यानी मेष राशि से। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन सप्तम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज के दिन शादी सगाई के न्योते आपको मिल सकते हैं। यदि आप या आपका कोई पारिवारिक सदस्य विवाह योग्य हो चुका है तो आज के दिन आपकी कोई बड़ी इच्छा पूरी होगी। आपकी कोई प्रिय वस्तु जो कि बहुत लंबे टाइम से खोई हुई थी वो आपको पुनः प्राप्त हो जाएगी। लाइफ पार्टनर के साथ में दाम्पत्य जीवन का भरपूर सुख प्राप्त करेंगे। वहीं व्यापार में भी आज के दिन कुछ बड़ा अचीवमेंट आपको मिल सकता है, यानी वीकेंड का दिन आज आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। मेष राशि के जातकों को गणेश जी की आराधना करके उन्हें सिंदूर अर्पित करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा लाल, शुभ अंक रहेगा सात। अब आते हैं वृषभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन छठे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके लिए शत्रुओं को समाप्त करने का है। वहीं आज के दिन आपको गलत मित्रों की संगति से भी बचना होगा, वरना वे एक गलत आदत कब आप में डाल देंगे आपको पता भी नहीं चलेगा। आज के दिन मातृ पक्ष यानी ननियाल पक्ष से शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी और थोड़ा आज के दिन आप अपने रुपए पैसों का मूल्यांकन करते हुए दिन व्यतीत करेंगे। हल्दी की जड़ पर आठ बार ओम गंग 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 श्री गजाय नमः लिखकर भगवान श्री गणेश जी को अर्पित करें। आपका शुभ रंग रहेगा काला, शुभ अंक रहेगा चार। अब आते हैं मिथुन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन पांचवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन करियर को लेकर जो भी दुविधाएं हैं उसे समाप्त कर देगा। आज के दिन आप ग्रुप स्टडी में बड़ा लाभ प्राप्त करेंगे। कुछ डाउट्स बहुत ज़्यादा क्लियर होते हुए दिखाई देंगे। आज के दिन अगर आपका कोई परिणाम आना है तो वो आपके लिए सकारात्मक रहेगा। संतान से संबंधित शुभ समाचार आज के दिन आपको प्राप्त होंगे। प्रतिदिन श्री गणेश जी को सफ़ेद फूल पर इत्र लगाकर नौ दुर्वा के साथ अर्पित करें और सफ़ेद लड्डुओं का भोग लगाएं। आपका शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ अंक रहेगा पाँच। अब आते हैं कर्क राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन चौथे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपकी आर्थिक समस्याओं को कम करेगा। वहीं थोड़ा सा बजट फ्रेंडली भी आपका दिन रहेगा, पर माँ के साथ आज के दिन बहस हो सकती है, इसीलिए आज के दिन अपनी माँ के साथ बहस बिल्कुल भी ना करें। आज के दिन कोई व्यक्ति अगर आपसे उधार लेने की कोशिश करे तो आप उसे आज के दिन उधार बिल्कुल भी ना दें। आज के दिन योजनाबद्ध तरीके से अपने पेंडिंग कार्यों को पूरा करें, सभी कार्य सही समय पर पूरे हो जाएंगे। श्री गणेश को गुड़ का नैवेद्य जरूर अर्पित करें। आपका शुभ रंग रहेगा पीला, शुभ अंक रहेगा नौ। अब आते हैं सिंह राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन तीसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन छोटे भाई बहनों के साथ आपके संबंध और अधिक मजबूत होंगे। कोई विशेष कार्य में बड़ी सफलता के भी योग बनेंगे। आज के दिन यात्राएं आपके लिए सुखद और मंगलमय रहेगी। वहीं आज के दिन कोई बड़ी इच्छा आपकी पूरी हो जाएगी, जिससे आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस इंक्रीज होगा। श्री ओम श्री श्वेतार्क देवाय नमः मंत्र की कम से कम 108 बार जाप प्रतिदिन जरूर करें। आपका शुभ रंग रहेगा गोल्डन, शुभ अंक रहेगा दो। अब आते हैं कन्या राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दूसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन पारिवारिक सुखों में वृद्धि करेगा। घर के बड़ों का आशीर्वाद मिलेगा। घर में मांगलिक कार्यक्रम हो सकते हैं और घर की महिलाओं को आज के दिन आप शॉपिंग कराते हुए और उन्हें प्रसन्नचित करते हुए दिखाई देंगे। गुड़ की ग्यारह गोली बनाकर रोज भगवान श्री गणेश को अर्पित करें, इससे आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। आपका शुभ रंग रहेगा गुलाबी, शुभ अंक रहेगा सात। अब आते हैं तुला राशि पर। आज आपकी राशि में चंद्रमा गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन आपको अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस को बनाए रखना है। कोई भी कार्य जल्दबाजी में आपको नहीं करना है, पर योजनाबद्ध तरीके से अपने कार्यों को जरूर करें। आज के दिन आपको जो भी कार्य करने हैं उसमें घर के बड़ों को पूछ कर आगे बढ़ना है। ददियाल से आपको शुभ समाचार प्राप्त होंगे। गणेश महोत्सव के दौरान रोज भगवान श्री गणेश को साबुत हरे मूंग की 108 संख्या में उनके उनको चढ़ाएं। आपका शुभ रंग रहेगा भूरा, शुभ अंक रहेगा तीन। अब आते हैं वृश्चिक राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन बारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज का दिन खर्चों से भरा दिखाई देगा, इसलिए अपने खर्चों को नियंत्रित और बैलेंस करके जरूर अपने जीवन में आगे बढ़ें। कोई भी कार्य जल्दबाजी में आपको नहीं करना है। शांति और धैर्य से जो भी कार्य करेंगे उसके परिणाम भी आपको अनुकूल प्राप्त होंगे। आज के दिन यात्राएं आपके लिए सुखद और मंगलमय रहेगी, परंतु आज के दिन कोई भी रिस्की काम में हाथ न डालें। श्री गणेश स्तोत्रम का पाठ रोजाना जरूर करें। आपका शुभ रंग रहेगा मजेंटा, शुभ अंक रहेगा आठ। अब आते हैं धनु राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन ग्यारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन उत्तम लाभ की परिस्थितियां आपके जीवन में लेकर आएगा। यात्राएं सुखद और मंगलमय रहेगी। आज के दिन सामाजिक मान सम्मान और प्रतिष्ठा में भी वृद्धि होगी। मित्रों का अभूतपूर्व सहयोग मिलेगा। श्री गणेश को लाल रंग के चावल अर्पित करें। आपका शुभ रंग रहेगा ग्रे, शुभ अंक रहेगा एक। अब आते हैं मकर राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दसवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन जल्दबाजी में कोई भी डिसीजन बिना सोचे समझे न लें। पिता का सहयोग मिलेगा। किसी विशेष कार्य में बड़ी सफलता के योग बनेंगे। 108 दुर्वा पर गीली हल्दी लगाकर श्री गजब कत्रम नमो नमः का जाप करके उन्हें चढ़ाएं। आपका शुभ रंग रहेगा मैरून और शुभ अंक रहेगा छह। अब आते हैं कुंभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन नवम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज का दिन आपके लिए बहुत ही भाग्यवर्धक रहेगा। आपके अधूरे पड़े हुए कार्य फटाफट से होते हुए दिखाई देंगे। आध्यात्मिक कार्यों में आज आपका मन अधिक लगेगा और आज के दिन आउट ऑफ वे जाकर लोगों की सहायता करके मानसिक शांति की अनुभूति करेंगे। दुर्वा और लाल रंग के फूल पर इत्र लगाकर श्री गणेशाय नमः मंत्र का जाप करके श्री गणेश जी को अर्पित करें। आपका शुभ रंग रहेगा स्लेटी, शुभ अंक रहेगा चार। अब आते हैं मीन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन आठवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके लिए यात्राओं से भरा रह सकता है, पर यात्राओं में अपने सामान का विशेष रूप से ध्यान रखें। ससुराल वालों से वार्तालाप करते समय सावधानी रखें। आपकी वाणी के कारण बात बिगड़ सकती है। आज के दिन अपने कार्यों को गुप्त तरीके से करने का प्रयास करें।
रोज हाथी को मोदक या गुड़ की रोटी खिलाएं और भगवान गणेश को 108 दुर्वा चढ़ाएं। आपका शुभ रंग रहेगा हरा, शुभ अंक रहेगा एक। तो ये है 8 सितंबर रविवार का दैनिक राशिफल। अब मैं अपनी वाणी को यही विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरुमा Nidhi Shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, काल सर्प दोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें आठ नौ पाँच पाँच छः पाँच आठ तीन छः दो।